जय हिंद फ्रेंड्स, तो हम आपकी लेकर आए हैं वार्षिक परीक्षा 2023-24 का विषय जीव विज्ञान कक्षा 11 का क्वेश्चन पेपर। तो आज हम लोग क्लास 11 वार्षिक परीक्षा 2023-24 विषय जीव विज्ञान का प्रश्न पत्र सॉल्व करने वाले हैं। इसमें जितने भी क्वेश्चन पेपर है, ये क्वेश्चन है जिसमें जितने भी क्वेश्चंस हैं वो आपके एनुअल एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट हैं। तो आपको एक एक क्वेश्चन को अच्छे से देखना है और उन क्वेश्चन को प्रॉपर अच्छे से याद कर लेना है। यही क्वेश्चंस आपको आपके प्री बोर्ड परीक्षा में दिखेंगे। तो ये क्वेश्चंस आपके प्री बोर्ड एग्जाम 2023-24 के लिए इम्पोर्टेंट हैं, तो आपको एक एक क्वेश्चन को अच्छे से देखना है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देखेंगे, इसके बाद हम लोग आगे चलकर जो आपके रिटन क्वेश्चंस हैं उनको भी देखेंगे। पहला क्वेश्चन है, वृद्धि दर परिभाषित होती है। तो वृद्धि दर परिभाषित होती है पादपों में वृद्धि प्रति इकाई समय में परिभाषित होती है। कब परिभाषित होती है? पादपों में वृद्धि प्रति इकाई समय में परिभाषित होती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका का वाला यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पादपों में वृद्धि होती है। तो पादपों में वृद्धि होती है कोशिका विभाजन से, कोशिका नए जीव द्रव्य की उत्पत्ति से, दोनों का व खा से। तो आंसर क्या हो जाएगा? दोनों का व खा से। कोशिका विभाजन से भी होते, कोशिका के नए जीव द्रव्य की उत्पत्ति से भी होती है। इसके बाद नेक्स्ट है, गन्ने में शर्करा उत्पादन को बढ़ाने के निम्नलिखित में से किसका छिड़काव किया जाता है? तो यहाँ पर इंडोल 3 एसिटिक अम्ल, साइटोकाइनिन, जिब्रेलिन, एथिलीन। तो किसका प्रयोग किया जाता है? गन्ने की शर्करा उत्पादन को बढ़ाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? जिब्रेलिन का प्रयोग किसका किया जाता है? जिब्रेलिन का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? जिब्रेलिन का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा? जिब्रेलिन। क्या हो जाएगा? जिब्रेलिन। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक शर्त है। तो प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक शर्त है प्रकाश एवं उचित ताप, पर्णहरिम एवं जाल, कार्बन डाइऑक्साइड, उपरोक्त सभी। तो आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा? आंसर घा वाला आपका करेक्ट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। क्या हो जाएगा? उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट है, द्विबीजपत्री पादप होते हैं। तो द्विबीजपत्री पादप होते हैं C4 पादप, C2 पादप, C3 पादप, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? द्विबीजपत्री पादप होते हैं, C3 पादप होते। क्या होते हैं? C3 पादप होते हैं। यहाँ पर आंसर सी वाला आपका करेक्ट हो जाएगा। तो इसे आप लोग एक बार क्रॉस चेक जरूर कर लीजिएगा इस क्वेश्चन के आंसर को।
इसके बाद नेक्स्ट है, जो कोशिकाएं विभाजित नहीं होती रही हैं वे किस अवस्था में होती हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन देखिएगा आपको दिया गया है G1 प्रावस्था, G2 प्रावस्था, G0 प्रावस्था और S प्रावस्था। तो जिन कोशिकाओं का विभाजन नहीं होता है तो वो G0 प्रावस्था में होती, किसमें होती है? G0 प्रावस्था में होती है। तो यहाँ आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ आंसर गा आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, परागकण निर्माण के लिए किस प्रकार का विभाजन होता है? तो परागकण निर्माण के लिए किस प्रकार का विभाजन होता है? तो ये होता है समसूत्री विभाजन। कैसा होता है? समसूत्री विभाजन होता है। तो यहाँ आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर आपका बी वाला करेक्ट हो जाएगा, समसूत्री विभाजन। क्या हो जाएगा? समसूत्री विभाजन। नेक्स्ट है, गन्ने में उपस्थित शर्करा निम्न में से किस रूप में होती है? तो गन्ने में उपस्थित शर्करा निम्न में से किस रूप में होती है? तो ये होती है फ्रक्टोज में। क्या होती है? ये होती है फ्रक्टोज में। तो यहाँ आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? फ्रक्टोज। क्या हो जाएगा? फ्रक्टोज। नेक्स्ट है, वसा अम्ल का सामान्य सूत्र है। क्या है? वसा अम्ल का सामान्य सूत्र है। तो वसा अम्ल का सामान्य सूत्र क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर वसा अम्ल का सामान्य सूत्र हो जाएगा CH3 CH2 का होल NCOOH COOH। तो ये वसा अम्ल का सामान्य सूत्र हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है, प्रोटीन की प्राथमिक संरचना में सिरे होते हैं। तो प्रोटीन की प्राथमिक संरचना में कितने सिरे होते हैं? तो यहाँ पर दो सिरे होते हैं। कितने होते हैं? दो सिरे होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है, एंजाइम की रासायनिक प्रवृत्ति होती है। तो एंजाइम की रासायनिक प्रवृत्ति कैसी होती है? ये प्रोटीन के बने होते, किसके बने होते हैं? प्रोटीन के बने होते हैं। तो यहाँ आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? गा वाला आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, प्रोटीन। क्या हो जाएगा? प्रोटीन। इसके बाद नेक्स्ट है, प्लाज्मा झिल्ली के तरल मोज़ेक मॉडल की प्रस्तावना किसने दी थी? तो यहाँ पर किसने दी थी? तो ये दी थी सिंगर एवं निकोलसन ने दी थी। किसने दी थी? सिंगर एवं निकोलसन ने दी थी। तो यहाँ पर आंसर गा आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, वे कोशिकाएं कौन सी हैं जिनमें सेंट्रियोल नहीं होता है? तो वो कौन सी कोशिकाएं हैं? वो है तंत्रिका कोशिकाएं। कौन सी हैं? तंत्रिका कोशिका है। तो यहाँ आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तंत्रिका कोशिका। नेक्स्ट है, वेंडरनाल उपस्थित होता है? तो विंडर नाल उपस्थित होता है मेढक के वृषण में, मेढक के वृक्क में, खरगोश के वृक्क में, दोनों का तथा खा। तो यहाँ पर ये कहाँ उपस्थित होता है? तो ये होता है मेढक के वृक्क में। कहाँ होता है? मेढक के वृक्क में। तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर आपका बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पूर्ण विकसित मज्जा पाया जाता है। तो पूर्ण विकसित मज्जा पाया जाता है एक बीजपत्री जड़ में, एक बीज तने में, द्विबीज जड़ में और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यह आंसर क्या हो जाएगा? एक बीजपत्री जड़ में। ऑप्शन नंबर का आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है, केले में पाए जाने वाले पुष्प क्रम को क्या कहते हैं? तो केले में पाए जाने वाले पुष्प क्रम को क्या कहते हैं? स्थूल मंजरी कहते। क्या कहते हैं? स्थूल मंजरी कहते हैं। तो यहाँ ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर आपका खा वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, सहतूत में पुष्प क्रम होता है। तो सहतूत में पुष्प क्रम होता है तो ये क्या होता है? मंजरी होता है। क्या होता है? मंजरी। तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर खा आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पक्षियों में वायु को सहायक होते हैं। तो पक्षियों में वायु को सहायक होते हैं तो शरीर को गर्म रखने में। किसमें होते हैं? शरीर को गर्म रखने में होते हैं। तो यहाँ पर आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर घ वाला यानी कि ऑप्शन नंबर 4 आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पक्षी तथा स्तनधारी दोनों में ही निम्नलिखित लक्षणों में से कौन सा एक लक्षण सामान्य रूप से पाया जाता है? तो कौन सा लक्षण सामान्य रूप से पाया जाता है? तो वो है नियत तापी। क्या पाया जाता है? नियत तापी। तो यहाँ पर आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर आपका घ वाला करेक्ट हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका 4 करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है, वनस्पति सर्प है। तो वनस्पतिक सर्प है तो यहाँ पर ब्रायोफाइटस और टेरिडोफाइटस दोनों होते हैं। यहाँ पर हमको दोनों ऑप्शन दिए गए हैं, तो अगर आपको दिया जाता है तो आप टेरिडोफाइटस या ब्रायोफाइटस कोई भी टिक लगा सकते हैं, तो आपका सही हो जाएगा। तो यहाँ पर ये दो क्वेश्चन है, इनको आप लोग आंसर जरूर क्रॉस एक बार चेक कर लीजिएगा इन दोनों क्वेश्चंस को जो ऑब्जेक्टिव हैं। तो यहाँ पर ये हमारे 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ पर हमको बायोलॉजी में दिए गए हैं। तो अब पेपर का जो पैटर्न है वो बदल चुका है। अब 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपको भी देखने को मिलेंगे, क्लास 10 के स्टूडेंट को भी मिलते हैं और 9th के स्टूडेंट को भी अब 12th में भी 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आएंगे। कहीं कहीं अभी पेपर का पैटर्न जो नहीं बदला है, कहीं कहीं बदल गया है। यहाँ पर पहला अति लघुत्तरीय प्रश्न पर आ जाते हैं, उस ब्रायोफाइटस का नाम लिखिए जिसमें पायरीनाइड पाया जाता है। तो ये गूगल पर आप लोग सर्च करके देख सकते हैं। किसी खुले परिसंचरण तंत्र वाले जीव का वैज्ञानिक नाम लिखिए। इसके बाद जड़ का सामान्य कार्य लिखिए कि जड़ का सामान्य कार्य क्या है। इसके बाद है सोलेनेसी कुल का पुष्प सूत्र लिखिए। क्या है? सोलेनेसी कुल का पुष्प सूत्र लिखिए। नेक्स्ट है आम तथा नाशपाती के खाए जाने वाले भागों के नाम लिखिए। इसके बाद हमारे लघुत्तरीय प्रश्न आ जाते हैं जो आपको 3-3 नंबर में मिलते हैं और एक क्वेश्चन आपका यहाँ पर एक क्वेश्चन जो है 5 क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। तो इस प्रकार 15 नंबर का आपका ये हो जाता है। पहला है इसमें आपका पहला क्वेश्चन है कूट फल व सत्य फल में अंतर कीजिए। दूसरा है मेढक की आहार नाल के मुख गुहा का वर्णन कीजिए। मेढक की आहार नाल के मुख गुहा का वर्णन कीजिए। दूसरा है कोशिका सिद्धांत पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। क्या है? कोशिका सिद्धांत पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। नेक्स्ट है गाल्जी काय पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। क्या कह रहा है? गाल्जी काय पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। नेक्स्ट है लिपिड्स क्या है, इस शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने किया था? क्या बताना है, लिपिड्स क्या है, इस शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने किया था? तो मेढक की आहार नाल के मुख गुहा का वर्णन कीजिए। तो ये आपको 5 क्वेश्चंस अति लघुत्तरीय में 3-3 नंबर को देखने को मिलते हैं। इसके बाद आ जाते हैं हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पर। आपको कोई इनमें से 3 क्वेश्चन करने हैं और एक क्वेश्चन आपका 5 नंबर, कितने नंबर का है? 5 नंबर का। यहाँ पर आपको 5 क्वेश्चन दिए गए हैं, इनमें से आपको कोई 3 क्वेश्चन ही करने हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है साइटोकाइनिन क्या होते हैं या पादप हार्मोन क्या होते हैं, इनके महत्व पर विस्तार पूर्वक प्रकाश डालिए। क्या है? महत्व पर विस्तार पूर्वक प्रकाश डालिए। नेक्स्ट है किण्वन किसे कहते हैं, लैक्टिक अम्ल किण्वन के बारे में टिप्पणी कीजिए। प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं या हिल अभिक्रिया से आप क्या समझते हैं, इसमें चक्रीय एवं अचक्रीय प्रकाश के फास्फोरिलीकरण का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट है पादप कोशिका के समसूत्री विभाजन का सचित्र वर्णन कीजिए। इसके बाद पांचवा है इसमें आवृत बीजियों में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के संवहन बंडल का वर्णन कीजिए। तो यहाँ पर आपको देखिए 5 क्वेश्चन दिखते हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। यहाँ पर आपको 5 क्वेश्चन दिखते हैं। इन 5 क्वेश्चंस में से आपको कोई 3 क्वेश्चन यहाँ पर करने हैं। तो इसके मिलेंगे आपको 15 नंबर, यानी कि आपका एक क्वेश्चन 5 नंबर का होगा। तो इस प्रकार ये 15 नंबर के आपका हो जाता है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। तो ये आपका क्लास 12th biology का क्वेश्चन पेपर था जो हमने आपके साथ साझा किया। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे क्वेश्चन पेपर के लिए अगर आप इसकी PDF download करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो वहां से जाकर आप लोग इसकी PDF download कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।